नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप अपने किसी पुराने दुश्मन से बदला लेना चाहते हैं, उसे बिल्कुल बर्बाद देखना चाहते हैं, ऐसा कोई भी इंसान जिसने आपके जीवन में बहुत बुरा कुछ किया हो, आपका जीवन ही नरक बना दिया हो, बहुत बुरा यानी कि इतना बुरा कि आपकी जान पर ही बनाई हो, या फिर किसी ने आपको ऐसा धोखा दिया हो कि उस धोखे के गम में आपका जीना ही दुर्भर हो गया हो, या फिर ऐसा कोई इंसान या फिर आपका कोई दुश्मन कहे जो कि आपके कार्यों को खराब करता है, बनते बनते कार्यों में रुकावट पैदा करता है, आपके खिलाफ जलन रखता है और बेवजह आपको परेशान करता है, ऐसा इंसान ही कहलाता है आपका सबसे बड़ा दुश्मन। ऐसे व्यक्ति न सिर्फ आपके लिए बल्कि आपके परिवार के लिए भी खतरा होते हैं। ऐसे ही किसी व्यक्ति को तबाह या पूरी तरह से बर्बाद करने के लिए आज का ये टोटका, यह उपाय हम आपको बता रहे हैं। आज का जो उपाय हम आपको माचिस के द्वारा करने वाला बताएंगे, ये बहुत ही शक्तिशाली है। इस उपाय को पूरी तरह से देखें, वे पूरी तरह से जानकारी प्राप्त करें। वे अंत में हम आपको एक मंत्र भी बताएंगे, उसे भी कृपया करके पूरी तरह से सुन लें, क्योंकि बिना उस मंत्र के यह उपाय कार्य नहीं करता है। यह उपाय बहुत ही प्रचंड है, आपको कहीं भी यह उपाय सुनने को या देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जल्दी से कोई भी व्यक्ति अपने किसी भी भक्त को या फिर अपने जातक को यह उपाय जल्दी से नहीं बताता है, क्योंकि यह उपाय बहुत ही सरल विधि से हो जाता है, लेकिन वहीं ये बहुत ज्यादा खतरनाक व शक्तिशाली भी है। खतरनाक आपके दुश्मन के लिए और शक्तिशाली आपके लिए होता है। जब दुश्मन से बदला लेने के सभी मार्ग बंद हो जाते हैं, तब इस उपाय का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, माचिस की डिब्बी मात्र से ये उपाय हो जाता है और जो चीज इसमें रखनी है और जो मंत्र आपको बोलना है वह हम आपको बताने वाले हैं। कृपया करके आप इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय बजरंगबली एक बार अवश्य लिख दें, क्योंकि कोई भी शुभ कार्य करने से पहले एक बार भगवान का नाम लेना अति आवश्यक होता है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। सप्ताह में किसी भी दिन, जिस दिन आपके पास समय हो या फिर आप इस क्रिया को करना चाहते हैं, उस दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस क्रिया को करने के लिए कोई अवस्था नहीं है। आप चाहें तो इसे बैठकर, लेटकर, खड़े होकर, जैसे भी चाहें उस अवस्था में इस क्रिया को कर सकते हैं। अब आपको अपने घर से एक ऐसी माचिस की डब्बी लेनी है जो कि पहले से ही इस्तेमाल की जा रही हो, लेकिन पूरी तरह से खाली ना हो, बस इस्तेमाल की जा रही हो, उसकी कुछ तीलियां पहले से ही उपयोग में लाई जा चुकी हो। अगर आपकी पुरानी माचिस में तीलियों की संख्या ज्यादा है तो आप उसमें से कुछ तीलियां निकालकर दूसरी किसी डब्बी में डाल दें, क्योंकि आपको हम कुछ सामग्रियों के बारे में बताएँगे जो कि आपको इस माचिस की डब्बी में रखनी है। उसकी जगह बना लें और कुछ माचिस की तीलियां निकाल कर कहीं और इसको रख दें। अब आपको 11 दाने राई के लेने हैं और इसे अपने मस्तक के ऊपर लगाकर तीन बार ओम ओम और ओम का जाप करना है। उसके बाद इन 11 दानों को आप इस माचिस की डब्बी में डाल दें और ऊपर से एक चुटकी सिंदूर छिड़क दें। अब दोस्तों, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक कागज लेना है और कागज पर काले रंग के पेन से या फिर काले रंग के स्केच पेन, मार्कर या फिर काले रंग की स्याही से आपको अपने दुश्मन का नाम लिखना है। चाहे आपको उसका पूरा नाम ना भी पता हो, जितना भी नाम पता है बस उस व्यक्ति को याद करते हुए उस दुश्मन का नाम लिख देना है और इस कागज को मोड़ करके इस माचिस की डब्बी में ही डाल दे। इसके बाद आप इस माचिस को चाहे जिस भी समय, चाहे इसी समय, अगले दिन, एक घंटे बाद या जब भी आपको समय लगे, तब आपको इस माचिस की डब्बी को लेकर जाना है अपने घर से बाहर, किसी भी दीवार की आड़ में या फिर किसी भी खुले स्थान पर, जहां भी आपको सुनसान जगह दिखे वहां पर, जहां आपको कोई टोके नहीं, वहां पर आपको छोटा सा खड्डा करके आपको उसमें इस माचिस की डब्बी को दबा देना है। दबा देने के बाद इसके ऊपर से थोड़ी मिट्टी डालकर तीन बार इस माचिस की डब्बी के ऊपर से लात मारनी है और बिना पीछे मुड़े अपने घर वापस आ जाना है। बस इतना सा उपाय आपको करना है। अब घर वापस आ जाने के बाद आपको अपने घर के बिस्तर पर, खाट पर या बेड पर, जहां भी आप बिस्तर है वहां लेट करके आंखें बंद करके आपको यह मंत्र का उच्चारण करना है। मंत्र ध्यान पूर्वक सुने और वीडियो को कहीं भी रोक करके इस मंत्र को कहीं लिख ले ताकि आपको ये मंत्र बोलते वक्त कोई भी गलती ना हो। आप पहले मंत्र को याद कर ले और उसके बाद आप आंखें बंद करके आप इस मंत्र को तीन बार या सात बार बोलें। मंत्र इस प्रकार है, ओम ह्रीं और अपने शत्रु का नाम लेते हुए बोले विनाशे फट स्वाहा। मंत्र एक बार फिर से सुन लें दोस्तों, ओम ह्रीं। इसके बाद आपको अपने दुश्मन का नाम लेना है और फिर मंत्र का उच्चारण आगे फिर शुरू करना है, विनाशे फट स्वाहा। जिस प्रकार से आपके दो दुश्मन का नाम है रावण, तो आप बोलेंगे ओम ह्रीं रावण विनाशे फट स्वाहा। बस इतना मात्र उपाय करते ही आपके दुश्मन की चारों ओर से बर्बादी शुरू हो जाती है। अगर आपके दुश्मन घुटने टेक देंगे तो आपको जिंदगी में कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दोस्त दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।